नमस्कार किसान भाई और पसुपाल को स्वागत है आपका इस चैनल में एक बरफिट से मैं हूँ आपका दोस्विकास किसान भाई वैसे तो जो है हम सभी नीम के गुड़ों से वाकिफ है दोस्तों ये जो नीम के पेड़ होते हैं वो आपको कहीं पर भी आसानी से मिल जाते हैं लेकिन दोस्तों इसका इस्तमाल जो है हम अपने पसुपाल के बहुत सारे रोगों में कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से घरेलू उपचार में इसका इस्तमाल किया सकते हैं आज मैं आपको इसके उपचार के बारे मता रहा हूँ दोस्तों तो चली दोस्तों इस वीडियो को सुरू करते हैं और उसमें आपको नमक मिलाना है लगबग 50 ग्राम और पीस करके दोस्तों आपको उस पानी में मिला देना है जिसे आपके पसु पीते हैं तो आप जो है दोस्तों नीम के पत्तों से इसका इलाज कर सकते हैं आपको जो है अपने पत्तों को रेगुलर मात्र में जो है आधा से एक किलो जो है नीम के पत्ते खिलाने हैं दोस्तों जिससे आप अपने पत्तों का दो दूद बढ़ाई सकते हैं साथ में उसे जो है दोस् पसू के सरीर पर लगा देना है दोस्तों जिसे जो है आप जो है जितने भी आपके जो पसू के सरीर में जो चीचर किलनी वगर है वो बहुत ही जल्दी समाप्त हो जाते हैं और यहां तक की दोस्तों अगर आपके पसू के सरीर में कहीं पर घाव है और वहां पर कीड़े लग जिससे आप इस कीड़े को बहुत जल्दी मार सकते हैं इस तरीके से नीम के पत्ये का इस्तमाल करी सकते हैं और इसके लाव अगर आपके पशु को बुखार आ रहा है तो उसका भी इलाज युग आप से कर सकते हैं और उसे मिला करके अपने पसु को regular तोर पे देना है जिससे आप उसकी बुखार को भी कम कर सकते हैं और तोर दोस्तो अगर आपके पसु के पैरों में खुर्पका टाइप की कुछ समस्या है तो उसमें भी जो है आप नीम की चाल का इस्तेमाल कर सकते हैं आपको नीम की चाल लेनी है उसमें जो है बराबर मातरा में बबूल की चाल और पलाज की चाल मिलानी है दोस्तो और एक लिटर पानी में अच्छे तरीके से उबालना है और जब वह पानी एक पाव रह जाए तो उस पानी से जो है हमारे अपने पसु के पैरों के पैरों को ध जरूब बताएं और चैनल पर अगर आप नहीं आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी जानकारी आप तक पहुंच सके सबसे पहले तो आज की डूमिटना है दोस्तों धन्यवाद